Namaskar Dosto, Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विवेक कुमार। मेरे पास है यहाँ पर दो डिवाइस, एक है यहाँ पर Samsung Galaxy A23 5G, दूसरा है Oppo F23 5G। आज हम करने वाले हैं यहाँ पर दोनों फ़ोन का कंपैरिजन, देखेंगे कौन सा फ़ोन रहता है आपके लिए बेहतर और क्या फीचर्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं। सबसे पहले बात डिज़ाइन की करते हैं यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं Oppo F23 5G आता है यहाँ पर ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ में। साथ ही यहाँ पर जो मैट फिनिश में आपको मिलता है, प्लास्टिक यूनिबॉडी डिज़ाइन है और कैमरा सेटअप आज के ट्रेंड को फॉलो करते हुए ओप्पो की ब्रांडिंग और एक यहाँ पर ग्लॉसी फिनिश की स्ट्रिप आपको कैमरे के जस्ट नीचे दिखाई देगी, जो कि लुकिंग को और भी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर लुक आपको देती है। बाकी ओवरऑल यहाँ पर ये ग्लॉसी मैट फिनिश है, प्योर मैट फिनिश नहीं है, तो यहाँ पर मैट फिनिश में भी आपको शाइनिंग देखने के लिए मिल जाती है और ऐसा कुछ खास और नहीं है। बात करते हैं A23 5G की, तो ये आता है यहाँ पर हैज़ फिनिश के साथ। ये ग्लॉसी और मैट फिनिश का एक मिक्सचर है जो कि हैज़ फिनिश आता है। क्वाड कैमरा सेटअप और स्क्वायर कट कैमरा सेटअप आपको यहाँ पर मिलता है देखने के लिए। सैमसंग की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। और F23 से इसमें खास बात ये है, इसके जो कैमरा है वो यहाँ पर बॉडी के अंदर ही है, कैमरा यानी कैमरा बम्प बाहर नहीं निकला हुआ है, जिससे कैमरे पर आपके स्क्रैच पड़ने के चांसेज बहुत कम हैं। ओवरऑल बात लुकिंग की करते हैं यहाँ पर, तो दोनों ही फ़ोन अच्छी लुकिंग के साथ आपको मिलते हैं। अब आप बताइए कमेंट करके आपको किस फ़ोन की लुकिंग यहाँ पर ज़्यादा बेहतरीन लगती है, F23 5G की या Samsung Galaxy A23 5G की। बात करते हैं फिजिकल डिज़ाइन की, तो फिजिकल डिज़ाइन में मैंने आपको जैसे बोला दोनों ही फ़ोन यूनिबॉडी डिज़ाइन के साथ आते हैं। साइड से F23 flat है, वहीं Samsung Galaxy A23 यहाँ पर राउंडेड शेप में आता है। थिकनेस की बात करें, F23 की थिकनेस है यहाँ पर 8.2 mm, वहीं A23 5G की थिकनेस है 8.4 mm, यानी लगभग लगभग सेम। दोनों ही फ़ोन के राइट साइड में पावर की है और यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट दोनों ही फ़ोन में पावर की में ही मिलेंगे। साथ साथ A23 में वॉल्यूम की आपको यहीं पर मिल जाता है। टॉप साइड की बात करते हैं, यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आपको सेकेंडरी माइक यानी कि noise cancellation mic top side पर मिलेगा। बाकी बात करते हैं लेफ्ट साइड की, तो दोनों ही फ़ोन का सिम ट्रे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ Oppo F23 का वॉल्यूम की भी आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखने के लिए मिल जाता है। बॉटम साइड की अगर बात करते हैं, यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का स्पीकर है, चार्जिंग जैक, माइक और ईयरफोन जैक, दोनों ही phone type C charging support करते हैं यहाँ पर। तो बॉटम साइड में यहाँ पर कोई भी डिफरेंस दोनों ही डिवाइस में आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये था ओवरऑल डिज़ाइन दोनों ही डिवाइस का। अब यहाँ पर कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन को बूट और देखते हैं इंटरनल हार्डवेयर क्या कहता है यहाँ पर दोनों ही डिवाइस का, क्या फीचर्स आपको यहाँ पर मिलते हैं और क्या हार्डवेयर आपको प्रोवाइड किया गया है Oppo F23 और Samsung Galaxy A23 5G में। तो दोस्तों दोनों ही डिवाइस यहाँ पर ऑन हो चुके हैं और सबसे पहले बात हम डिस्प्ले ही करेंगे तो Oppo F23 5G में आपको मिलती है 6.72 इंच की full H D plus I P S display one twenty hertz के साथ में, और ये एक पंच होल डिस्प्ले है। वहीं बात करते हैं Samsung A23 5G की, तो यहाँ पर आपको मिलती है 6.6 इंच की full H D plus P L S L C D, ये भी आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के साथ में देखने के लिए मिलती है। लेकिन प्लस पॉइंट यहाँ पर है गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आपको यहाँ पर दिया गया है, जो कि F23 में आपको नहीं मिलेगा। बात करते हैं यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के क्विक पैनल की, तो ये है यहाँ पर क्विक पैनल दोनों ही डिवाइस का, और यहाँ पर आपको मोबाइल डाटा, हॉटस्पॉट, ब्लूटूथ और आपका आई कंफर्ट, स्मार्ट सॉरी यहाँ पर नियर बाई शेयर दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाता है। सैमसंग मिलता है यहाँ पर स्मार्ट स्विच आपको, और साथ ही साथ यहाँ पर स्मार्ट व्यू का ऑप्शन भी है, और ये स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन आपको F twenty three five G में भी देखने के लिए मिल जाता है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको मिलता है, साथ ही साथ यहाँ पर eye comfort, dark mode, D N D, Q R code scanner, ये सारे फीचर्स कॉमन हैं जो कि दोनों ही फ़ोन में मिल जाते हैं। लेकिन Samsung Galaxy A twenty three five G के बाद एक प्लस फीचर्स है, वो है यहाँ पर सिक्योर फोल्डर। और सिक्योर फोल्डर ऐसी चीज़ है, आप एक अपने फ़ोन में दूसरा सिक्योर फ़ोन यूज़ कर सकते हैं। ऐसा ऑप्शन आपको F twenty three five G में देखने के लिए नहीं मिलता है। बाकी बात करते हैं दोनों फ़ोन के हार्डवेयर की, तो ये आ गए हम दोनों फ़ोन के अबाउट फ़ोन सेक्शन में। सबसे पहले बात यू आई की, यहाँ पर Samsung Galaxy S twenty three five G में आपको मिलता है वन you आई का वर्जन फाइव पॉइंट वन, वहीं एफ ट्वेंटी थ्री में आपको मिलता है यहाँ पर colour O S thirteen point one. बात करते हैं दोनों फ़ोन के एंड्रॉयड ओ एस की, तो दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर एंड्रॉयड थर्टीन आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एकदम लेटेस्ट है। प्रोसेसर की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में Snapdragon six nine five octa core processor आपको दिया गया है, जो कि सिक्स नैनोमीटर पर वर्क करता है। साथ ही साथ Adreno six one nine G P U भी आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाता है, और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाती है। तो हार्डवेयर में यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में यू आई का डिफरेंस है, बाकी और कोई डिफरेंस आपको हार्डवेयर में देखने के लिए नहीं मिलेगा। अब देखते हैं दोनों ही फ़ोन के you I features. तो दोस्तों अदर फीचर्स के लिए हम वापस आ गए यहाँ पर सेटिंग्स में। आप देखिए यूजर अकाउंट, गूगल, ये सारा ऑप्शन तो हर आपको एंड्रॉयड डिवाइस में देखने के लिए मिल जाता है। डिजिटल वेलबींग आजकल हर फ़ोन में यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल है। अब बात करते हैं स्पेशल फीचर्स की। सैमसंग देता है एडवांस फीचर्स। अब देखिए Oppo F twenty three five में स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है, साथ ही साथ A twenty three five G में भी आपको यहाँ पर देखिए लैब्स में जाएंगे तो full screen, split screen, pop popup window, multi window, ये सारी फीचर्स आपको मिलेंगे, जो कि ये स्प्लिट स्क्रीन का काफ़ी ज़्यादा एडवांस वर्जन है। साथ में यहाँ पर फ्लेक्सिबल विंडो का ऑप्शन है, क्विक रिटर्न का ऑप्शन आपको यहाँ पर ओप्पो एफ ट्वेंटी थ्री मिल जाएगा। स्मार्ट साइड बार है यहाँ पर, सिंपल मोड आपके लिए अवेलेबल है, मोशन एंड जेस्चर यहाँ पर अवेलेबल है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, स्क्रीन शॉट का ऑप्शन है। साथ ही साथ सैमसंग में यहाँ पर गेम लॉन्चर आपको मिलता है, डुअल मैसेंजर आपको मिलता है, जहाँ पर आप बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के अपने फ़ोन में दो व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट ये सारे फीचर्स यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। मोशन एंड जेस्चर की बात करते हैं, यहाँ पर देखिए स्क्रीन ऑफ जेस्चर आपको दोनों ही फ़ोन में मिलता है। यहाँ पर आप double tap to turn on, turn off screen, lift to wake का ऑप्शन यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में है। कीप स्क्रीन ऑन का ऑप्शन यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में है। टर्न ओवर म्यूट का ऑप्शन भी है। फिंगर सेंसर जेस्चर आपको मिलता है सैमसंग में, जो कि ओप्पो में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। बाकी सब कुछ वही है। आप यहाँ पर देखिए थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट का ऑप्शन सैमसंग में नहीं मिलेगा। और ये एयर जेस्चर मिलता है आपको एक म्यूट और आंसर कॉल के लिए, ये आपको सैमसंग ए ट्वेंटी थ्री में नहीं मिलेगा। बाकी और कोई फीचर्स यहाँ पर ऐसा नहीं है जो कि A twenty three five G में ना हो। नाम का थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है, बाकी इस दो फीचर्स के अलावा और कोई यहाँ पर डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। बाकी यहाँ पर display, wallpaper, style, connection, sound and vibration और वॉलपेपर, ये सारे फीचर्स अवेलेबल हैं दोनों ही डिवाइस में। बात करते हैं यहाँ पर दोनों फ़ोन की सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी में देखते हैं क्या क्या आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है।
दोस्तों इस
यहाँ पर सिक्योरिटी के लिए दोनों ही फ़ोन में आपके पास फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक अवेलेबल हैं। अभी यहाँ पर हम ऐड करते हैं अपना फेस और फिंगरप्रिंट दोनों ही डिवाइस में और देखते हैं परफॉर्मेंस यहाँ पर कैसी रहने वाली है दोनों ही डिवाइस की। तो दोस्तों यहाँ पर हमने ऐड कर लिया है फेस और फिंगरप्रिंट लॉक दोनों ही डिवाइस में। अब देखते हैं परफॉर्मेंस यहाँ पर किस फ़ोन की ज़्यादा बेहतरीन आपको मिलती है। पहले बात करते हैं यहाँ पर फिंगरप्रिंट की और आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट में दोनों ही फ़ोन काफ़ी फास्ट परफॉर्मेंस यहाँ पर आपके लिए लेकर आते हैं। इंस्टेंटली अनलॉक हो रहे हैं यहाँ पर दोनों ही डिवाइस। अब बारी आती है फेस लॉक की, तो वहाँ पर देख लेते हैं फेस लॉक में किस फ़ोन की परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा बेहतरीन मिलती है। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर Oppo F twenty three unlock हुआ है जल्दी, और सेकंड अटैम्प्ट में भी यहाँ पर यही कंडीशन है, थर्ड अटैम्प्ट में भी यहाँ पर यही कंडीशन है। यानी कि फेस लॉक की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो Oppo F23 का जो फेस लॉक है वो Samsung Galaxy A23 के फेस लॉक से काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाता है। बाकी फिंगरप्रिंट में अगर हम बात करें तो वहाँ पर दोनों ही फ़ोन सेम परफॉर्मेंस के साथ आपको मिलते हैं। तो दोस्तों अभी तक देखा हमने यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का डिज़ाइन, डिस्प्ले, डिस्प्ले में यहाँ पर हम कहेंगे डिस्प्ले टाइप का डिफरेंस है और कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। हार्डवेयर दोनों ही फ़ोन में सेम है। अब बारी आती है दोनों ही फ़ोन के कैमरे की, और camera Samsung Galaxy A twenty three में आपको मिलता है क्वाड कैमरा, वहीं Oppo F23 में मिलता है आपको triple camera. Oppo F23 में मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट के साथ में, वहीं सैमसंग A23 में मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट के साथ में। साथ साथ एफ ट्वेंटी थ्री में टू मेगापिक्सल का एक मैक्रो, टू मेगापिक्सल का डेप्थ है। वहीं Samsung A23 5G में फाइव मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का डेप्थ और टू मेगापिक्सल का मैक्रो आपको दिया गया है। अल्ट्रा वाइड कैमरा यहाँ पर नहीं है Oppo F23 5G में। बाकी फ्लैश का ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में है, यहाँ पर एच डी आर दोनों ही फ़ोन में है, फिल्टर्स और ब्यूटी मोड का ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। बात करते हैं यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड की, तो पोर्ट्रेट मोड में दोनों ही फ़ोन में आप बैकग्राउंड की ब्लरनेस को यहाँ पर एडजस्ट कर पाएंगे अपने हिसाब से। साथ ही साथ बात कर रहे हैं यहाँ पर फिल्टर्स और ब्यूटी मोड की, तो Oppo F23 में आपको यहाँ पर फिल्टर्स और ब्यूटी मोड मिलेगा। वहीं सैमसंग A23 में यहाँ पर स्क्रीन स्मूथनेस का ऑप्शन आपके लिए दिया गया है। बाकी बात करते हैं दोनों फ़ोन के वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो वीडियो रिकॉर्डिंग में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों फ़ोन में फ्लैश का ऑप्शन है और यहाँ पर सैमसंग में केवल फिल्टर्स का ऑप्शन है, वीडियो पर ब्यूटी मोड का ऑप्शन नहीं है, फ्लैश दोनों ही फ़ोन में है। बात करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो वीडियो रिकॉर्डिंग की अगर हम बात करते हैं दोनों ही फ़ोन में फुल एच डी तक का वीडियो आप थर्टी एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर पाएंगे। चलिए और देखते हैं क्या क्या यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो नाइट मोड अवेलेबल है यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में, आप देख पा रहे होंगे। सैमसंग में मोर के ऑप्शन में जाकर नाइट मोड आपको मिल जाएगा। और देखते हैं Oppo F23 में और आपको क्या मिलता है यहाँ पर। तो देखिए प्रो मोड दोनों ही फ़ोन में है, पेनोरमा मोड दोनों ही फ़ोन में है। यहाँ पर एक्स्ट्रा एच डी का ऑप्शन नहीं है यहाँ पर Samsung A23 5G में। स्लो मोशन दोनों ही फ़ोन में है। टाइम लैप्स आपको नहीं मिलेगा A23 5G में यहाँ पर, और माइक्रोस्कोप का ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। मैक्रो के नाम से आपको सैमसंग में दिया गया है ऑप्शन, माइक्रोस्कोप नहीं है। बाकी ओप्पो एफ ट्वेंटी थ्री में स्टिकर है, वहीं यहाँ पर ए आर जोन का ऑप्शन आपको Samsung A twenty three five G में मिल जाता है। यानी कि तीन फीचर यहाँ पर dual view, extra H D और यहाँ पर आपके लिए टेक्स्ट स्कैनर, ये तीन चीज़ आपको A twenty three five G में नहीं मिलेंगी और मुझे नहीं लगता इनका कोई ख़ास यूज भी करता है। बाकी सुपर सॉरी स्लो मोशन दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर दिया गया है। तो कैमरे में एक छोटा सा डिफरेंस यही है, ओप्पो एफ ट्वेंटी थ्री में आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का कैमरा मिलता है, वहीं Samsung A twenty three five G में आपको फिफ्टी मेगा पिक्सल का कैमरा मिलता है। प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो Oppo F twenty three eight two fifty six यानी आठ दो सौ छप्पन के सिंगल वेरिएंट में चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का आता है। वहीं A twenty three five G आठ एक सौ अट्ठाईस यहाँ पर आता है आपका बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, यानी कि तेईस हज़ार और पच्चीस हज़ार दोनों ही फ़ोन में एट जी बी रैम है। स्टोरेज का डिफरेंस है, F twenty three five G में एक दो सौ छप्पन जी बी है और ए ट्वेंटी थ्री में एक सौ अट्ठाईस जी बी है। तो मैं समझता हूँ यहाँ पर प्राइस का कोई डिफरेंस नहीं है, जिसको दो सौ छप्पन जी बी लेना है वो F twenty three five G भी ले सकता है। लेकिन सैमसंग के डिवाइस में आपको आजकल बहुत ज़्यादा सैमसंग प्रचार कर रही है नॉक्स सिक्योरिटी का, वो वास्तव में वर्क करती है, रियल है वो। तो आपको अगर सिक्योर फ़ोन चाहिए जिससे आपका कोई फ़ोन हैक ना कर पाए, डाटा चोरी ना कर पाए, तो उसके लिए आप Samsung A twenty three five G भी परचेज कर सकते हैं। दोस्तों ये था हमारा Samsung A twenty three five G और Oppo F twenty three five G के बीच Full Comparison. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.